तिनसुकिया में पहली बार असम मंत्रिमंडल की बैठक होने वाली है। राज्य मंत्रिमंडल की बैठक आज दोपहर दो बजे से तिनसुकिया के बाईपास स्थित कन्वेंशन सेंटर में आयोजित की जाएगी। आज होने वाली मंत्रिमंडल की बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए जा सकते हैं। मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ही करेंगे। तिनसुकिया में मौजूद हमारे संवाददाता विजय शर्मा आगे की जानकारी दे रहे हैं।
देखिए, तिनसुकिया में पहली बार कैबिनेट की बैठक होने जा रही है और तिनसुकिया के बरगुड़ी स्थित कन्वेंशन सेंटर जो बनाया गया है वहीं पे ठीक दो बजे जो कैबिनेट की बैठक शुरू होगी और जिसकी अगुवाई करेंगे मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा और जिसकी तैयारी पूरी तरह से देख सकते हैं हो चुकी है। और सुरक्षा के लहजे से अगर बात कहूँ तो सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कड़ी रखी हुई है क्योंकि राज्य सरकार के सभी कैबिनेट मंत्री यहाँ उपस्थित होंगे और तिनसुकिया के में जो कन्वेंशन सेंटर है यहाँ ही ठीक दो बजते ही यहाँ पे जो कैबिनेट की बैठक की शुरुआत हो जाएगी। और कैबिनेट की बैठक में ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है जो यहाँ पे तिनसुकिया के उन्नयन के लिए विशेष पैकेज की घोषणा कर सकते हैं असम के मुख्यमंत्री हेमंत डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा। और काफ़ी दिनों से कयास ये लग रहा था जो तिनसुकिया में कभी कैबिनेट की बैठक जब होगी तब कुछ न कुछ तिनसुकिया वासियों को एक सौगात जरूर यहाँ पे दिया जाएगा, क्योंकि इससे पहले जो डीसी कॉन्फ्रेंस जो तिनसुकिया इसी कन्वेंशन सेंटर में हुई थी तो मुख्यमंत्री से मीडिया से बात करते हुए मुख्यमंत्री कहा जो अगला कैबिनेट जो होगा तिनसुकिया में होगा और तिनसुकिया में जो कैबिनेट होगा तो अच्छे तिनसुकिया के लिए अच्छा संकेत उन्होंने दिया था और विशेष पैकेज की उन्होंने बात की और वही पैकेज की सबकी निगाहें रहेगी तिनसुकिया और असम के प्राय जितने भी जिस तरह से योजनाएं हैं उस पर भी चर्चा होने की बात सामने आ रही है। और मुख्यमंत्री की अगर तिनसुकिया के दो दिन के दौरे की अगर बात कहूँ तो आज ठीक दोपहर दो बजे जो कैबिनेट की बैठक शुरू होगी और कैबिनेट की बैठक के बाद वो अंडर 19 जो जो FOOTBALL टूर्नामेंट है जो चाय जनजाति युवकों के बीच में किया जाएगा उसका फाइनल जो खेल है कचूजान मैदान में वहाँ शिरकत करेंगे। और मैं सीधे तौर पर विनोद जी और कह दूँगा और तीन तो क्या थाना चारियाली पर विशेष करके जो तिनसुकिया शहर में जो ट्रैफिक सिग्नल की जो समस्या थी वो उसकी समस्या अब खत्म हो जा रही है, क्योंकि तिनसुकिया शहर के चार ऐसे जगह है जहां पर ट्रैफिक सिग्नल की बहुत ही ज़रूरत थी। कई वर्षों से वो सिग्नल ख़राब पड़ी हुई थी और आज उसका ठीक ग्यारह बजे ही अभी इस वक्त इसका शुभारंभ कर दिया जाएगा और ठीक दो बजे ही जो कैबिनेट बैठक होगी। प्राय मंत्री जो कैबिनेट मंत्री हैं तिनसुकिया पहुंच चुके हैं और ठीक दो बजते बजते ही इसी कन्वेंशन सेट में सेंटर में जो कैबिनेट की बैठक की बैठक होगा और कई तरह की मुद्दे हैं, कई तरह की योजनाओं के ऊपर में भी चर्चा हो सकती है और इसी के लिए यहाँ पे पूरी तरह से जिला प्रशासन की तरफ से यहाँ पे तैयारी कर चुके हैं। और अब से ठीक दो बजते ही जिस तरह से कन्वेंशन सेंटर में जो कैबिनेट की जो बैठक होगी तो असम की लोगों के साथ साथ तिनसुकिया के लोगों की भी इस इस बैठक में खास इस तरह की तैयारियां रहेंगी और और इसमें ठीक दो बजते ही जो कन्वेंशन सेंटर जो बैठक होगी उस पर जैसे मैंने कहा तिनसुकिया के साथ साथ असम की पूरी नज़र रहेगी। कई योजनाएं किसी भी तरह की जिस तरह से यहाँ पे जो बैठक की जो तैयारी चल रही थी वो बैठक आज दोपहर दो बजे से शुरुआत हुई और जिसका मुख्य जो अगुवाई करेंगे डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा और कई कैबिनेट के मंत्री पहुंच चुके हैं तिनसुकिया और तिनसुकिया में विभिन्न तरह की योजनाएं हैं। मुख्यमंत्री कल दूसरे दिन यानी कल सुबह नौ बजे तिनसुकिया मेडिकल कॉलेज जो बन रही है माकुम में, वहाँ के भी निरीक्षण करेंगे और उनका मेडिकल कॉलेज का जायजा भी लेंगे। उसके बाद वो सीधे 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 गोलाघाट के लिए रवाना होंगे।